हे गाइस, welcome और welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये सोया कीमा, जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस रेसिपी है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। घर पे जो भी अवेलेबल मसाले हैं मैं उन्हीं का यूज़ करके ये सोया कीमा बनाने वाली हूँ। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे और अगर वीडियो पसंद आए, रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगे तो आप प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं, बातें बहुत हो चुकी हैं। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो सोया कीमा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सोया क्रम्स लिया है। ये अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप सोयाबीन की बड़ी ले सकते हैं। सोयाबीन की बड़ी को आप पानी में भिगो के रख सकते हैं दस मिनट के लिए और उसके बाद उसको आप मिक्सर जार में डाल के क्रश कर सकते हैं तो सोया क्रम्स बन जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ये सोया क्रम्स लिया है, इसमें मैं एक गिलास बॉयल पानी डालूँगी, गर्म पानी डालूँगी इसमें एक गिलास के करीब और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखूँगी ताकि ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो इसको ये मैं साइड में रख देती हूँ, तब तक हम आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो सोया कीमा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री ली है, जो भी घर में अवेलेबल है मैं उसी से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक हरी मिर्च ली है जिसको लंबा लंबा मैंने पीसेस में कट कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, उसको भी लंबे लंबे पीसेस में कट किया है। आप छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फ्रोज़न मटर ली है, आप ताज़ा हरा मटर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न हरा मटर लिया है। तो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसको बारीक बारीक मैंने काट लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे दो चम्मच दही है। नेक्स्ट यहाँ पे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, ये रेडीमेड है। नेक्स्ट यहाँ पे रिफाइंड ऑयल है, एक चम्मच घी है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर। नेक्स्ट यहाँ पे है दो दालचीनी के टुकड़े हैं, एक बड़ी इलायची है और एक चक्रफूल है। नेक्स्ट यहाँ पे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर है। नेक्स्ट यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, नमक स्वादानुसार है। नेक्स्ट यहाँ पे एक चम्मच जीरा है और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो ये सभी मसाले हम आज सोया कीमा बनाने में यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए फिर सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं।
तो गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है, गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है और जो ऑयल लिया था हमने उसको ऐड कर देंगे। अब इसमें जो हमने साबुत मसाले लिए थे, दालचीनी, चक्रफूल और इलायची और जीरा, ये चारों चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम भून लेते हैं। तो जीरा अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम भूनेंगे ताकि प्याज का जो भी कच्चापन है वो निकल जाए। और साथ ही साथ हम इसमें जो हरी मिर्च काट के रखी हुई थी उसको ऐड करेंगे। हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, जितना भी आप तीखा खाना पसंद करते हैं आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो प्याज को हम अच्छे से भून लेते हैं पहले। तो हल्का हल्का प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें जो एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था उसको ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और अगेन हम इसको एक मिनट के लिए भूनेंगे। तो प्याज भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें जो टमाटर काट के रखे हुए थे उनको ऐड करेंगे। तो लंबे लंबे टमाटर मैंने इसलिए काटे हैं क्योंकि ये जल्दी गल जाते हैं। आप छोटे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो टमाटर को भी हम अच्छे से दो मिनट भून लेते हैं ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो पैन को हम लीड से कवर कर देंगे और दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए टमाटर बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो चुका है, ये देख सकते हैं आप, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये टमाटर भी गल चुके हैं। अब हमने जो यहाँ पर ड्राई मसाले लिए थे उन सभी को डाल देंगे। धनिया पाउडर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, और साथ ही साथ इसमें गरम मसाला और हम नमक भी ऐड कर देंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक लिया है। इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अगेन हम इसको दो मिनट के लिए भूनेंगे ताकि जो भी हमने मसाला ऐड किया है वो भी अच्छे से भुन जाए। तो दो मिनट हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं आप, मसाला भी बहुत बढ़िया तरीके से भुन चुका है, ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने। तो अब हमें नेक्स्ट मसाले में डालना है दही। तो दही हमें ऐसे नहीं डालना है, सबसे पहले हमें मसाले को ठंडा करना पड़ेगा। तो उसके पहले मैं गैस बंद कर देती हूँ
उसके बाद मैं दही ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है हम दही डालते हैं तो ये देखिए मैंने गैस बंद कर दिया है। तो जब भी हम दही डालते हैं मसाले में तो वो दही फट जाता है, इसलिए पहले हम गैस बंद कर देते हैं और मसाला ठंडा करेंगे, उसके बाद हम दही ऐड करेंगे। तो ये देखिए मसाला यहाँ पर ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें दही जो लिया था दो चम्मच उसको ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको दही नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट अगर आप दही डालते हैं तो ये सोया कीमा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम यहाँ पे गैस ऑन कर देते हैं और गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको एक मिनट के लिए भूनेंगे। दही डाला है तो दही को भी हम एक मिनट के लिए भून लेते हैं अच्छे से। तो चेक कर लेते हैं मसाला हुआ है कि नहीं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया मसाला बनके तैयार है और अच्छे से ये भुन चुका है। पहले हम मिक्स कर देते हैं अच्छे से इसको और अब हम इसमें डालेंगे हरा मटर। तो यहाँ पे फ्रोज़न मटर का यूज़ कर रही हूँ मैं, आप फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मटर को भी हम एक मिनट के लिए मसाले में अच्छे से भूनेंगे पहले। तो अगेन हम मसाला चेक कर लेते हैं। ये देखिए मटर भी बहुत बढ़िया सॉफ्ट हो चुकी है और मसाला भी बनके तैयार है। अब हमने जो सोया क्रम्स भिगा कर रखा था उसका पानी पूरा रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने उसका पूरा पानी निचोड़ कर रिमूव कर दिया है। इसमें हम मसाले में मिक्स कर देंगे ये सोया क्रम्स और अच्छे से हम इसमें मसाले में मिक्स करेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। सोया क्रम्स भी अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। अब हम इसमें नेक्स्ट पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ ताकि ये और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इसको हम मिक्स कर देते हैं पहले और दो तीन मिनट के लिए हम इसको ढक्कन से ढक के दो तीन मिनट के लिए कुक होने देंगे और बाद में जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा हम उसको रिमूव कर देंगे। तो पहले इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और एक लीड से हम इसको ढक देते हैं। तो तीन मिनट हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया अच्छे से बनके तैयार है ये सोया कीमा। अगर आपको और ज़्यादा इसमें से पानी रिमूव करना है तो आप थोड़ी देर के लिए ऐसे भी रख सकते हैं, तो इसका जो भी पानी होगा एक्स्ट्रा वो रिमूव हो जाएगा, सूख जाएगा इसका पानी। तो अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे आधी चम्मच और आधा चम्मच मैं इसमें घी डालूँगी। घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको घी नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों चीज़ों को मैं पहले अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
और एक मिनट के लिए हम ऐसे ही भून लेते हैं इसको। तो अभी सोया कीमा सर्व करने के पहले हमने जो इसमें जो साबुत मसाले डाले थे उसको हम रिमूव कर देते हैं, ताकि जब भी हम इसको सर्व करें तो ये मुंह में ना आए, क्योंकि ये मुंह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं मसाले। तो हम इसको पूरा रिमूव कर देते हैं जो भी चीज़ें हमने इसमें डाली थी, दालचीनी, चक्रफूल और बड़ी इलायची, इन तीनों को मैंने निकाल दिया है। और अभी ये बनकर बिल्कुल तैयार है सोया कीमा। तो अभी इस सोया कीमा में हम थोड़ा सा तड़का लगाएंगे। तो इस पैन को हम दूसरी साइड रख देते हैं और तड़के के लिए मैं यहाँ पे एक पैन चढ़ाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये फ्राई पैन लिया है और गैस की फ्लेम को चालू कर देती हूँ। और यहाँ पे मैं फ्राई करने के लिए मैं ऑयल का यूज़ नहीं करूँगी, मैं इसमें एक चम्मच घी का यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे घी डाल देते हैं एक चम्मच। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। अब तड़का लगाने के लिए मैं यहाँ पे अदरक के कुछ टुकड़े लूँगी, तो जिनको मैंने लंबा लंबा पीसेस में कट कर लिया है। ये देखिए अदरक के टुकड़े हैं ये, इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छा सा फ्राई कर लूँगी। तो अदरक के टुकड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच लाल मिर्च और मिक्स कर दूंगी। अगर कश्मीरी लाल मिर्च हो तो बहुत अच्छा कलर आता है। अब हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और बनकर तैयार है हमारा सोया कीमा। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही हेल्दी और प्रोटीन से भरी हुई ये रेसिपी है। सोयाबीन तो खाना ही चाहिए, सब्जी में ऐड करना चाहिए। तो चलिए अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो सोया कीमा बनकर एकदम तैयार है और इसको मैंने एक सर्विंग बाउल में निकाल के रखा हुआ है। गर्मा-गर्म सर्व करने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है ये सोया कीमा, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप ट्राई करते हैं तो अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा, ताकि मेरे चैनल पे जब भी कोई नई वीडियो आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए फिर लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या फिर से कोई एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।